ना तो उसने Pakistan में कोई डिवोर्स फाइल किया है और ना ही कोई डिवोर्स की डिग्री है, ना ही उसने भारत में कोई डिवोर्स Ghulam Haider से लिया है। वो अब तक उसकी लीगल वाइफ है और Sachin के साथ वो इलीगल रिलेशन में रह रह रही है और उसको इलीगल फ्रेंड कहा जाएगा। वो उसकी किसी रूप में भी लीगल रूप से वाइफ नहीं है।
आप लोगों ने ये क्लिप देख ली तो समझ में आपको आ गया होगा कि Ghulam Haider के वकील ने जो है, इंडिया के हैं ये वकील जो है, उन्होंने साफ क्लियर कहा है कि ना तो इसका कोई डिवोर्स हुआ है Ghulam Haider से, ना तो इनके बीच वो जो Pakistan में या उनके यहाँ जो तीन तलाक चलता होगा वहाँ पे वो भी नहीं हुआ है, ना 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 ही इन्होंने कोई लीगल डिगस डिवोर्स की मतलब फाइल की है, डिवोर्स फाइल भी नहीं किया है, ना तो इनके पास डिवोर्स की डिग्री है। तो जब डिवोर्स हुआ ही नहीं है ना तो Pakistan में ना तो इंडिया में आके, तो ये Sachin के साथ इनकी शादी भी वैध नहीं है और की भी नहीं है। ये चीज़ समझ लीजिए, की भी नहीं है। सब कहानियाँ हैं कि वहाँ पे ऐसा किया, वहाँ पे वैसा किया, कहीं खड़े हो पे इस तरह से फोटो खिंचा लिया, वो शादी नहीं होती है। दूसरी चीज़ है, वे अभी आ, इन, ये जो Sachin के साथ रह रही हैं ये भी इनका <coughs> अवैध संबंध ही माना जाएगा, अवैध रिश्ता ही माना जाएगा। एक लीगल डॉक्यूमेंट्स में एज अ फ्रेंड आप कह सकते हैं, हस्बैंड या गार्जियन भी नहीं कह सकते हैं, एज अ फ्रेंड कह सकते हैं। इस लिहाज से ही ये इनके साथ रह सक रह रही हैं और यही चीज़ कानून की नज़र में, पेपर्स में, डॉक्यूमेंट्स में इनका ये रिश्ता यही कहला रहा है। पति पत्नी वाला कोई भी संबंध इनका नहीं है, सिर्फ मतलब रिश्ता डॉक्यूमेंट्स में नहीं है। ये Ghulam Haider की पत्नी थी पहले जैसे, वैसे अभी भी on documents, on papers, file पे ये उसी की पत्नी अभी भी है। Ghulam Haider है, उनके जो वकील Momin Malik है, उन्होंने स्पष्ट रूप से पूरी तरह से ये बता दिया है कि अभी भी सारे डॉक्यूमेंट्स में ये कहीं से भी Sachin की वाइफ नहीं है, इनकी शादी का कोई भी प्रूफ नहीं है। अब ये चाहे सिंदूर लगा के, मंगलसूत्र पहन के जितना नाचती हो नाचती फिरे, सारे डॉक्यूमेंट्स में ये Seema Haider है, वाइफ ऑफ Ghulam Haider. और जो इनकी जमानत हुई थी ना, जो जांच एजेंसियों ने गिरफ्तारी के बाद जो इनकी बाद में जमानत हुई है, बाहर निकली है, उस जमानत में भी डॉक्यूमेंट्स में इन्होंने जो शपथ पत्र दिया है उसमें Seema Haider wife of Ghulam Haider ही दिया है। झूठ बोल बोल के झूठ बोल बोल के प्यार हुआ प्यार हुआ, पबजी से प्यार हुआ, फेसबुक से प्यार हुआ, दुनियादारी पबजी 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 से प्यार हुआ <coughs> करके ये जबरदस्ती भारत के गले में आके पड़ गई हैं। लेकिन इनका इस केस का या इनके मैटर का निस्तारण वही होना है, इनको वापस अपने देश जाना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत कुछ हो गया है, बहुत कुछ केस इनके ऊपर काफ़ी चीज़ें हो गई हैं। जांच एजेंसियां भी काफ़ी तेज से अपनी कार्रवाई पूरी करने में जुट गई हैं। इनके पीछे काफ़ी चीज़ें खंगाली जा रही हैं। जो हमारे जांच एजेंसियों का होगा काम वो वो तत्परता से करना चालू हो गया है, क्योंकि काफ़ी वकील उनकी तरफ से, Ghulam Haider की तरफ से भी हो गए हैं, सरकारी भी हो गए, बहुत चीज़ें होने लगी, जो कि हम आपके साथ अपडेट शेयर करते रहेंगे। वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Seema Haider के केस की अपडेट्स हम आपको इस चैनल पे देते रहते हैं और देते रहेंगे जब तक कि ये वापस जो है वहाँ पहुँच ना जाए। इंडिया के सर से इनको हटना ही है, हम लोग सोचते हैं कि हटे ही, क्योंकि खतरा है भाई हमारे देश के लिए, हमारा इतना सुकून वुकून वाला देश है, इन, इन सब की ज़रूरत है नहीं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा।